क्या आपको पता है कि आपका सबसे बड़ा दुश्मन कौन है? वो कोई और नहीं, आपकी मेंटल वॉइस है, जिसे आप अपने सिर में 24 घंटे नॉन स्टॉप सुनते रहते हैं। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ कि वो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है? और अगर ये सच है तो आप जिसको अपना इनर रूममेट कह सकते हैं, आप उस प्रॉब्लम से कैसे छुटकारा पा सकते हैं? यही आज मैं आपके साथ इस वीडियो में न्यूयॉर्क टाइम्स की best selling book The Untethered Soul by Michael A Singer से शेयर करने वाला हूँ। तो बिना किसी देरी के लेट्स गेट स्टार्टेड. आपका इनर रूममेट कैसा है यह पता करने का तरीका उसे एक्सटर्नली पर्सनिफाई करना है। बिलीव करें कि आपका रूममेट वो साइकी की अपनी एक बॉडी है। आप ऐसा कर सकते हैं कि जिसका बोलना आप अपने अंदर से सुन रहे हैं, उसकी पूरी पर्सनैलिटी बनाइए और इमेजिन कीजिए कि वो पर्सन बाहर आकर आपसे बात कर रहा है। बस इमेजिन कीजिए कि वो दूसरा पर्सन आपसे वो सारी बातें कर रहा है जो आपकी इनर वॉइस आपसे कहेगी। अब उस पर्सन के साथ एक दिन बिताकर देखें। इमेजिन कीजिए कि आप अपना फेवरेट टीवी शो देखने बैठे हैं। अब प्रॉब्लम यह है कि आपको ये उस पर्सन के साथ बैठकर करना है। अब आप उससे लगातार मोनोलॉग सुनेंगे जो आपके अंदर हुआ करते थे। फर्क यह है कि अब वो आपके बगल में बैठकर खुद से बातें कर रहा है। क्या तुमने नीचे लाइट बंद कर दी? जाओ चेक करके आओ। अभी नहीं, मैं बाद में करूँगा। अभी मैं शो खत्म करना चाहता हूँ। नहीं, अभी करो, इसीलिए बिजली का बिल ज्यादा आ रहा है। आप चुपचाप बैठे हुए ये देख रहे हैं। वहीं कुछ सेकंड्स बाद आपका काउच मेट अलग डिस्प्यूट में घुस गया। हे, मुझे कुछ खाने का मन कर रहा है, मुझे पिज्जा खाने का मन है। नो, मैं अभी पिज्जा नहीं खा सकता, वो ड्राइव करके जाने के लिए बहुत दूर है। यार, पर मैं भूखा हूँ, मुझे खाने को कब मिलेगा? आप यकीन मानिए कि आप हैरान होंगे कि ये कॉन्फ्लिक्टिंग डायलॉग्स के न्यूरोटिक बर्स्ट्स बस चलते ही रहते हैं। और अगर इतना काफी नहीं है तो सिंपली टीवी देखने के बजाय ये पर्सन जो कुछ स्क्रीन पर हो रहा है उस पर बोलकर रिएक्ट करना शुरू कर देगा। एक पॉइंट बाद जब शो में कोई खूबसूरत लड़की दिखेगी तो आपका काउच मेट किसी एक्स गर्लफ्रेंड और दर्द भरे ब्रेकअप के बारे में बड़बड़ाना शुरू कर देगा। क्या आप ये एक्सपेरिमेंट करने का डेयर करेंगे? उस पर्सन को बोलने से रोकने का ट्राई मत कीजिए। उसकी वॉइस एक्सटर्नलाइज करके ये समझने का ट्राई करें कि आप अंदर किसके साथ रह रहे हैं। उसको एक बॉडी दीजिए और सबकी तरह उसको बाहर दुनिया में रखिए। उस पर्सन को बाहर एग्जैक्टली वो बोलने दीजिए जो आपका माइंड अंदर कह रहा होगा। अब उस पर्सन को अपना बेस्ट फ्रेंड बना लीजिए। आफ्टर ऑल कितने ही ऐसे दोस्त होते होंगे जिनके साथ आप पूरे टाइम रहते हैं और उनकी हर बात का पूरा ध्यान देते हैं। आपको कैसा लगेगा कि कोई बाहर आपसे एकदम आपकी इनर वॉइस की तरह बात करने लगे? थोड़े टाइम के बाद ही आप उसे जाने को और कभी वापस ना आने को बोलेंगे। पर जब आपका इनर फ्रेंड कंटिन्यूअसली बात करता है तो आप उसे जाने को भी नहीं बोलते। चाहे वो कितनी ही मुश्किलें खड़ी कर दे, आप उसे सुनते रहते हैं।
ऐसी कोई भी चीज नहीं जो उस वॉइस को ना बोली हो और आपने उस पर पूरा ध्यान ना दिया हो। वो आपको, आप जो कुछ कर रहे हैं उन सबसे बाहर निकालता है, चाहे वो कितना ही मजेदार काम क्यों ना हो। और सडनली आप वो जो कुछ बोल रहा है उस पर अटेंशन देने लगते हैं। इमेजिन कीजिए कि आप बहुत सीरियस रिलेशनशिप में हैं और आपकी शादी होने वाली है। आप अपनी शादी में जा रहे हैं और वो कहता है कि शायद ये सही पर्सन नहीं है, मैं थोड़ा नर्वस हो रहा हूं, मुझे क्या करना चाहिए। अगर कोई और होता तो आप उसको इग्नोर करते, पर आप उस वॉइस को आंसर देने के लिए बढ़ने लग जाते हैं। आपको आपके नर्वस माइंड को कन्विंस करना पड़ेगा कि नहीं, यही सही पर्सन है, वरना वो आपको मंडप तक जाने ही नहीं देगा। देखिए, आप आपके अंदर की न्यूरोटिक थिंग को कितनी रिस्पेक्ट देते हैं, आपको पता है? अगर आप उसकी नहीं सुनेंगे तो वो आपको एवरीडे लाइफ में दिक्कत करने लगेगा। मैंने कहा था इससे शादी मत करो, मैंने कहा था मैं श्योर नहीं हूं। आप इसे मना भी नहीं कर सकते। अगर जैसे तैसे करके आप उस वॉइस को अपनी बॉडी से बाहर मैनिफेस्ट कर पाते हैं और उसको हर वो जगह जहां आप जाते हैं अपने साथ ले जाते हैं, तो आप एक दिन भी उसे झेल नहीं पाएंगे। अगर कोई पूछेगा आपका नया दोस्त कैसा है, आप शायद बोलेंगे वो बहुत सीरियसली डिस्टर्ब्ड पर्सन है। डिक्शनरी में न्यूरोसिस ढूंढो, तुम्हें समझ में आ जाएगा। अब इन सब के बाद जब आप अपने उस दोस्त के साथ एक दिन बिता देंगे ना, तो कितनी प्रोबेबिलिटी है कि आप उसके पास एडवाइस मांगने जाएंगे। ये देखने के बाद कि वो अपना माइंड कितनी बार चेंज करता रहता है, वो कितनी सारी चीजों में उलझा रहता है और कितना इमोशनली रिएक्ट करता है। क्या आप उससे रिलेशनशिप या फाइनेंशियल एडवाइस मांगेंगे? पर ये आप हर मोमेंट कर रहे हैं। आपके अंदर दोबारा जगह पा लेने के बाद भी वो वही सेम पर्सन रहेगा जो आपको आपकी लाइफ के हर एस्पेक्ट में क्या करना है वो बता रहा था। क्या आपने कभी उसके क्रेडेंशियल्स चेक करने का सोचा? कितनी बार वो वॉइस टोटली गलत हो जाती है। वो तुम्हारे बारे में बिल्कुल नहीं सोचती, इसलिए उसने अभी तक तुम्हें फोन नहीं लगाया। तुम्हें आज ही उससे ब्रेकअप कर लेना चाहिए। अगर वो फोन करे तो तुम्हें उसको बिल्कुल जवाब नहीं देना चाहिए। इसके 30 मिनट बाद आपका फोन बजता है और वो आपकी गर्लफ्रेंड का है। वो लेट है क्योंकि आपकी 1 ईयर एनिवर्सरी है और वो आपकी फेवरेट डिश सरप्राइज डिनर के लिए बना रही थी। आपके लिए ये डेफिनेटली सरप्राइजिंग है क्योंकि आप एनिवर्सरी के बारे में भूल चुके थे। उसने बताया कि वो रास्ते में है, आप बहुत एक्साइटेड हैं और आपकी इनर वॉइस ये बात कर रही है कि वो कितनी अच्छी है। पर क्या आप कुछ भूल रहे हैं? क्या आप आपकी वॉइस की गलत एडवाइस के बारे में भूल रहे हैं जिसकी वजह से आप आधे घंटे से परेशान थे? ये देखने के बाद कि वो कितनी गलत थी, आप कैसे उसकी एडवाइस पर फिर से भरोसा कर पाएंगे? क्या आप अपने इनर रूममेट को भगा देंगे? आफ्टर ऑल, इस सिचुएशन में आपकी एडवाइस और एनालिसिस पूरी तरीके से गलत गई। नहीं, आप कभी भी उसे उसकी वजह से हुई ट्रबल्स के लिए उसे नहीं कोसेंगे। इनफैक्ट अगली बार जब वो एडवाइस देगा तो आप उसे फिर से ध्यान से सुनेंगे, कहीं ये सही तो नहीं कह रहा। यस, कितनी बार ये वॉइस जो चल रहा है या होने वाला है उसके बारे में गलत हुई है। मे बी ये नोटिस करने में फायदा है कि आप किससे एडवाइस लेने वाले हैं। जब आप सेल्फ ऑब्जर्वेशन और अवेयरनेस की प्रैक्टिस सिंसियरली ट्राई करेंगे तो आप देख पाएंगे कि आप मुसीबत में हैं। आप रियलाइज करेंगे कि आपकी पूरी जिंदगी में सिर्फ एक ही प्रॉब्लम है और आप उसी को देख रहे हैं। ये लगभग आपकी हर प्रॉब्लम का कॉज है। अब क्वेश्चन बनता है, आप इस इनर ट्रबल मेकर से कैसे छुटकारा पा सकते हैं? पहली चीज जो आप रियलाइज करेंगे कि जब तक आप नहीं चाहेंगे तब तक आप इससे छुटकारा नहीं पा सकते। जब तक आप अपने रूममेट को इतना ध्यान से नहीं देख लेते कि ये समझ आ जाए कि आप कौन से हालात में हैं। जब आप इस मेंटल मेलोड्रामा से अपने आप को छुड़ाने का डिसीजन ले लेंगे तब आप टीचिंग्स और टेक्निक्स के लिए तैयार हो जाएंगे। आपको ये जानकर रिलीव होगा कि आप इकलौते इंसान नहीं हैं जिसको ये प्रॉब्लम है। आपके पहले भी बहुत सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने अपने आप को ऐसी सिचुएशन में पाया। बहुत लोगों ने उन लोगों से गाइडेंस ली जिन्होंने इस फील्ड की नॉलेज में मास्टरी कर रखी है। उनको टीचिंग्स और टेक्निक्स दी गई, जैसे योगा, जिसे इस प्रोसेस में मदद करने के लिए बनाया गया। योगा सिर्फ हेल्दी बॉडी बनाना नहीं है, बल्कि वहीं ये चीज भी करती है। योगा आपके इस हालात से बाहर निकलने में मदद करने वाली नॉलेज है, नॉलेज जो आपको आज़ाद करा सकती है। जब आप इस आज़ादी को अपनी ज़िंदगी का मीनिंग बना देंगे तो फिर कुछ स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस हैं जो आपकी मदद कर सकती हैं। ये प्रैक्टिस आप करेंगे ताकि आप अपने आप को अपने आप से फ्री करा सकें। अगर आप ये सब और डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से Michael A. सिंगर की ये बुक The Untethered Soul खरीद सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो तो इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और उनकी भी मदद करें। इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए thanks for watching. More wisdom, more solution, better life.